Welcome my dear student, आपका स्वागत है।
एक्सरसाइज 8.3 का question 6। Juhi sells a washing machine for ₹13,500। तो सेलिंग प्राइस कितनी है? 13,500। She loses 20% in the bargain. इस सौदे के अंदर उसे 20% की हानि होती है। यानी कि मान लीजिए उसने वो मशीन 100 रुपये में खरीदी थी, यानी 100 अक्स में खरीदी थी, तो उसे 20 अक्स की हानि होकर के उसने उसको कितने में बेचा? 80 अक्स में बेचा। और 80 अक्स कितना है? 13,500। ठीक है, 13,500 is equal to 80 x. मान लीजिए उसकी कॉस्ट प्राइस 100 अक्स थी, उसने 20% लॉस हुआ, ये इसका लॉस हुआ, ठीक है, तो सेलिंग प्राइस कितनी हुई? 80 x। 80 x is equal to 13,500। कहता है कि he sells a washing machine for 13,500, तो सेलिंग प्राइस होगी 13,500। तो हमारे पास में आया 18x is equal to 13,500, तो x is equal to 13,500 divide by 80। देखिए ये काट दिया और ये काट दिया, एक एक जीरो कट गया। अब ये किससे कटेगा? अब ये देखिए हम इसको 1350 में 8 का भाग दे देते हैं, डिवाइड कर देते हैं लॉन्ग टर्म विधि से। 13 है, एक बार गया तो ये आ गया 8, बचा कितना? 5। ठीक है, 13 माइनस 8 इक्वल टू 5। अब ये 5 को हमने यहां उतार लिया। अब के 8 को हम कितनी बार बोलेंगे? 8 का पहाड़ा हमने बोला 6 टाइम्स। ठीक है, तो 6 8 या 48, 6 इंटू 48 कितना बजा? 7। अब हमने ये 0 यहां पर उतार लिया, राइट। अब कितनी बार जाएगा? 8 6 या 48, 8 7 या 56, 8 8 या 64। ठीक है, 8 9 या 72, 72 ज्यादा होता है तो 8 8 या 8 8 64, 70 में से 64 घटाए तो कितने बचे? 6। ठीक है, अब 6 बच्चे हैं, तो 6 के आगे अब कुछ उतारने के लिए नहीं है, तो हम क्या करेंगे, यहां पर एक जीरो उतारेंगे। जीरो उतारा तो यहां पर हो क्या हो जाएगा, पॉइंट लगा देंगे। ठीक है, यहां जीरो उतारा क्योंकि यहां से कुछ लेने के लिए है नहीं, इसलिए जीरो के बदले यहां पॉइंट लगा देंगे। अब कितनी बार जाएगा, <coughs> 7, 8 7 या 56, 8 7 56। ठीक है, बचा कितना, 4। फिर हमने जीरो उतार लिया, पॉइंट तो हम लगा ही चुके हैं। अब कितनी बार जाएगा, 40, 8 5 या 40। ठीक है, अब कुछ नहीं बचेगा। तो हमारे पास में आया अक्ष की वैल्यू 168.75। ठीक है, तो अक्ष is equal to 168.75। और हमने इसकी कॉस्ट प्राइस क्या मानी थी, 100 अक्ष। तो अक्ष की वैल्यू इतनी है। ठीक है, तो 100 अक्ष बराबर कितना हो जाएगा, इस वैल्यू को हम 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो ये हो जाएगा 16,875। समझ में आया बच्चों, क्लियर है ना? ओके। अब देखिए 16,875 रुपये हमने हैं, 16,875 रुपये हमने वो मशीन खरीदी थी और 13,500 रुपये में बेची। हमें लॉस जो हुआ वो उसके ऊपर 20% हुआ, जो इसका अंतर है, करेक्ट। अब देखिए इस प्रश्न का उत्तर एग्जामिनेशन में कैसे लिखना है। इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट इसको इस तरह से लिख सकते हैं और हिंदी मीडियम के स्टूडेंट इसको इस तरह से लिख सकते हैं, जैसे इस साइड में लिखा हुआ है।
Thank you my dear student. Please like and subscribe.